Hello guys, welcome to another video of stock market. Friends, Swaraj Engines Limited की ओर से सितंबर क्वार्टर के फाइनेंशियल रिजल्ट पेश हो चुका है। आज के इस वीडियो में एनालिसिस करेंगे। Guys, unaudited financial result company की ओर से आउट हो चुका है। Second quarter half year ended दोनों रिजल्ट्स आउट हो चुके हैं। लैक्स में नंबर्स है। ये वाली पोर्शन में क्वार्टर एंडेड का, ये हाफ ईयर एंडेड का और ये लास्ट फिनेंशियल ईयर के रिजल्ट्स है। हम लोग क्वार्टर एंडेड कवर करेंगे। इनकम है जो कि revenue from operation other income को ऐड करके हुआ है 392 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 404.4 करोड़ का और सितंबर 22 क्वार्टर में 387 करोड़ का इनकम है। क्वार्टर ऑन क्वार्टर में डाउन है, ईयर ऑन ईयर में इंक्रीज किया है। एक्सपेंसेस हुआ है material cost, finished good work in progress के इन्वेंट्रीज में चेंज हुआ है, employ benefit expense, finance cost, depreciation amortisation expense, other expenses को ऐड करके 341.5 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 349 करोड़ का और सितंबर 22 क्वार्टर में 338.9 करोड़ का एक्सपेंस हुआ था। क्वार्टर ऑन क्वार्टर के एक्सपेंसेस भी डाउन है, जबकि इनकम में डाउन है तो एक्सपेंसेस भी डाउन है, बट ईयर ऑन ईयर के एक्सपेंसेस इंक्रीज किया इनकम के अकॉर्डिंग। जिसके बाद ऑपरेटिंग प्रॉफिट है 50.6 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 55 करोड़ का और सितंबर 22 क्वार्टर में 48.3 करोड़ का ऑपरेटिंग प्रॉफिट है। क्वार्टर ऑन क्वार्टर में डाउन है लेकिन ईयर ऑन ईयर में इंक्रीज किया है। नेट प्रॉफिट 37.6 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 40.9 करोड़ का और सितंबर 22 क्वार्टर में 35.8 करोड़ का नेट प्रॉफिट था। क्वार्टर ऑन क्वार्टर में भी, भी डाउन देखने को मिला, लेकिन क्वार्टर ऑन क्वार्टर में तेज़ी से रिकवर किया, बट ईयर ऑन ईयर में तेज़ी देखने को मिला। और रिकवर इसलिए किया क्योंकि टैक्सेस कम पे करना पड़ा 12.9 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 14 करोड़ का पे करना पड़ा था, जबकि इनकम में बहुत ज़्यादा गिरावट थी, लेकिन प्रॉफिट उतना ज़्यादा गिरावट नहीं आया है। EPS thirty one point zero one rupees का है, क्वार्टर ऑन क्वार्टर में डाउन तो है बट ईयर ऑन ईयर में इंक्रीज किया है। तो overall guys company average result पेश किया, क्योंकि क्वार्टर ऑन क्वार्टर की इनकम प्रॉफिट में गिरावट है बट ईयर ऑन ईयर की इनकम प्रॉफिट में तेजी देखने को मिला है, इसलिए कंपनी एवरेज रिजल्ट पेश किया है। तो कह सकते हैं अब हम लोग जो है वीडियो को यहीं पर यहाँ पर अगर देखिएगा तो ईयर ओवर ईयर में एक और बहुत अच्छी पॉइंट है कि ईयर ओवर ईयर में six successive quarter of growth देखने को मिला, मतलब कि क्वार्टर ऑन क्वार्टर भले गिरावट है बट ईयर ऑन ईयर की अगर हम बात करेंगे ना तो लास्ट छः क्वार्टर से सक्सेस देखने को मिला, लास्ट छः क्वार्टर से कंपनी ईयर ओवर ईयर में ग्रोथ देखने को मिल रही है। और highest ever quarter two profit इस बार आया है जो कि 37.67 करोड़ का है और ये ग्रोथ हुआ 5% के साथ। और ये जो अर्निंग जो है Q two earning sale highest ever earning sale है जो कि 37,876 यूनिट्स है और ये ये भी ग्रोथ हुआ 2.9% के साथ। तो कह सकते हैं कंपनी बहुत ही यहाँ पे जो अच्छे रिजल्ट है ईयर ओवर ईयर में बहुत ही स्ट्रॉन्ग रिजल्ट देखने को मिल रहा है। तो हम लोग जो है वीडियो को यहीं पर एंड करते हैं। अगर कोई डाउट है कमेंट बॉक्स में पूछे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye bye.